हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English with Aadi में। तो आज हम सीखते हैं hindi to English translation. तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के ये वीडियो और शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसे हमारे पास सेंटेंस है, वो पैसा मेरे किसी काम का नहीं है। तो आप बोलिए that money is of no use to me. That मतलब वो पैसा, ठीक है, दैट मनी मतलब वो पैसा, इज मतलब है, ऑफ नो यूज मतलब किसी काम का नहीं, टू मी मतलब मेरे लिए, मेरा किसी काम का नहीं है। तो that money is of no use to me. Okay. दहेज प्रथा एक अभिशाप है। तो dowry system is a malediction. Dowry system मतलब होता है दहेज प्रथा, इज मतलब है एक, एंड मेलेडिक्शन मतलब होता है अभिशाप। ध्यान करिएगा, dowry system is a malediction, ठीक है। धोनी का आउट होना एक जबरदस्त झटका है। Dhoni's departure is a big blow. अब धोनी's डिपार्चर मतलब होता है रवानगी या मतलब प्रस्थान। तो यहाँ पर क्रिकेट की दृष्टि देखा जाए तो आउट होना निकलेगा इसका अर्थ, और बिग ब्लो मतलब होता है बड़ा झटका, ठीक है। अगला सेंटेंस हमारे पास, मैं बिना तैयारी के इंटरव्यू देने गया। तो I went for the interview off hand. तो गो के सेकंड फॉर्म जाएगी वेंट, मतलब मैं गया, फॉर द इंटरव्यू मतलब इंटरव्यू के लिए, ऑफ हैंड मतलब होता है तत्कालिक, बिना तैयारी के, नो प्रिपरेशन, ठीक है। तो I went for the interview off hand, ठीक है। मैं तुम पर अपनी मर्जी नहीं थोप रहा हूँ। तो I am not imposing my will on you. I am not imposing मतलब ये प्रेजेंट कंटिन्यूस सेंटेंस हो गया, तो मतलब कोई काम कर रहा है, तो आई एम नॉट इम्पोज मतलब होता है थोपना, तो आई एन जी लग गए, थोप रहा हूँ। माई मतलब मेरा, मेरी, विल मतलब मर्जी भी होता है, और विल का यूज आप फ्यूचर में करते हैं। ऑन यू मतलब तुम पर, तो I am not imposing my will on you. Okay, और आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चैनल सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट कर लीजिए, और थैंक यू सो मच।